हाय फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखते हैं। A milk tank is in the form of a cylinder whose radius is 1.5 meter and height is 10.5 meter. Find the quantity of milk in liters that can be stored in the tank. ठीक है, देखो एक मिल्क का टैंक है, ठीक है, जो कि सिलेंडर के फॉर्म में है, सिलेंडर के आकार में है, सिलेंडर के आकार का एक मिल्क का टैंक है, ठीक है। उसकी सिलेंडर का जो रेडियस दिया आपका 1.5 मीटर दिया है और उस सिलेंडर का हाइट जो दिया है वह 10.5 मीटर दिया है। बोल रहा है कि उस टैंक में, उस मिल्क टैंक में कितना लीटर दूध जो होता है स्टोर किया जा सकता है, ठीक है। तो कितना लीटर दूध स्टोर, उसमें क्वांटिटी बतानी है कि कितना लीटर जो दूध जो है उस टैंक में स्टोर की जाती किया जा सकता है। डैट मीन्स होता है उस मिल्क टैंक में जितना स्पेस होगा उतना ही हम लोग क्या मिल्क को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है, उससे ज़्यादा तो स्टोर नहीं कर सकते। इसका मतलब मिल्क में जितना स्पेस होगा, तो स्पेस हम लोग फाइंड आउट करने का मतलब क्या होता है, उसमें वॉल्यूम फाइंड आउट करना, ठीक है। तो वॉल्यूम, तो वॉल्यूम हमको अगर वॉल्यूम जो सिलेंडर का निकाल लेंगे तो हमको मालूम चल जाएगा कि उसमें कितना मिल्क जो है रखा जा सकता है, ठीक है, स्टोर किया जा सकता है, ठीक है। तो देखो हमें क्या लिखाना है, quantity of milk, ठीक है, quantity of milk, quantity of milk निकालना है, ठीक है, quantity of milk. देखो quantity of milk जो है इक्वल है, किसके इक्वल है, देखो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर के, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर के, सिलेंडर के आप तो कहोगे इंटरनल उसके वॉल्यूम के इक्वल होगा, सिलेंडर के इंटरनल वॉल्यूम, क्योंकि उसमें तो कुछ थिकनेस होगी, होगा कि नहीं होगा। तो हम लोग जो है इसमें कोई किसी प्रकार का चर्चा नहीं किया है कि उसके एक्सटर्नल रेडियस यह है, इंटरनल रेडियस यह है, नहीं चर्चा किया। तो हम मान लेते हैं कि उसका जो थिकनेस है किसका, सिलेंडर का, नेग्लिजेबल है, तो डैट मीन्स वॉल्यूम सिलेंडर के इक्वल होगा। तो इसका मतलब जो कितना हो जाएगा, इसका फार्मूला वॉल्यूम, सिलेंडर का वॉल्यूम कितना होता है, देखो सिलेंडर का वॉल्यूम का फार्मूला कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। पाई का वैल्यू इसमें किसी प्रकार मेंशन नहीं किया कि क्या लेना है, तो हम सिंपली 22/7 ले लेंगे। आर का वैल्यू क्या है, देखो तो आर का वैल्यू आपका दिया है कितना, 1.5, तो 1.5 का स्क्वायर इन टू, देखो सिलेंडर किसके में, इस शेप में है, देख लो, ये भी देख लो। तो ये आपका एक सिलेंडर शेप में मिल्क का टैंक है, ठीक है, मिल्क का टैंक है जिसका रेडियस या रेडियस जो है कितना है, 1.5 मीटर है, और इसका हाइट जो है कितना है, 10.5 मीटर है, ठीक है, 10.5 मीटर है रेडियस।
ओके, तो अब देखो तो एच की वैल्यू कितना है, तो एच देखो ना यहाँ पे है ना, देखो थोड़ा सा और लिखा हुआ टेन पॉइंट फाइव एच लिखा है ना, तो एच कितना है टेन पॉइंट फाइव। तो इसे सॉल्व करते हैं, twenty two by seven into इसको स्क्वायर, इसका मतलब टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया गया है, ठीक है, इंटू टेन पॉइंट फाइव। तो यहाँ देखो एक हटेगा तो आपका वन, कितना डिजिट है एक, तो एक ज़ीरो, इसे हटाओ तो वन, कितना डिजिट है एक, तो एक ज़ीरो, इसे हटाओ तो वन, कितना डिजिट है एक, तो एक ज़ीरो, ठीक है। तो देखो इसे सेवन से कैंसिल करते हैं, सेवन से आपका सेवन वन जा सेवन कितना हुआ थ्री हुआ, थ्री और फाइव थर्टी फाइव, सेवन फाइव जा सेवन फाइव थर्टी फाइव, ठीक है, हो गया। अब इसे कैंसिल तो होने वाला तो लग नहीं रहा है, फिर इस पर फोर आ जाएगा, ठीक है, फोर आ जाएगा। देखो यहाँ पे तो आपका कितना हो गया twenty two into fifteen into fifteen into fifteen by आपका कितना हो गया थाउजेंड, इतना आया ना। तो देखो इसको अभी सॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ देखो ये कितना आ गया आपका, आ गया क्यूबिक मीटर में, ठीक है। लेकिन आपको क्वेश्चन में बोला है कि इसको जो होता है किसमें फॉर्म, इस किसमें आपको फाइंड आउट करना है, लीटर में, कितना लीटर मिल्क जो है इस टैंक में रखा जा सकता है, कितना स्टोर किया जा सकता है, ठीक है। तो हम जानते हैं कि यहाँ देखो कि वन क्यूबिक में one cubic metre is equal to one thousand litre होता है, मतलब एक क्यूबिक, ए वन क्यूबिक मीटर में वन थाउजेंड लीटर्स होता है, ठीक है। तो, तो इतना क्यूबिक मीटर में, इतना क्यूबिक मीटर में कितना लीटर होगा, डैट मीन सिंपली हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, थाउजेंड से। तो चलो इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देते हैं, twenty two into fifteen into fifteen into fifteen into thousand, ठीक है, थाउजेंड हो गया, ठीक है, थाउजेंड हो गया बाई थाउजेंड, ठीक है। तो देखो थाउजेंड से थाउजेंड कैंसिल हो गया, तो ये आपका किसमें आ गया, लीटर्स में, ठीक है। तो इसे सॉल्व करो तो कितना आ रहा है, देखो तो ट्वेंटी टू का मल्टीप्लाई करो, twenty two into fifteen into fifteen into fifteen, कितना आ रहा आपका आ रहा है सेवन फोर टू फाइव जीरो, इतना लीटर हो गया, ठीक है। इतना लीटर जो होता है seventy four thousand two hundred fifty litres milk जो है उस टैंक में स्टोर किया जा सकता है, ओके। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.